Hi guys, welcome to Cafe Pedia. और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किन चीज़ों की हमें तैयारी करनी है रिजल्ट हमारे आने से पहले। अब आप लोगों को जैसा कि नहीं पता होता है, ऑफ कोर्स ही बात है, आपके ऊपर अगर कोई गाइडेंस करने के लिए नहीं हो, आपसे जस्ट एक दो साल बड़ा, या फिर ऐसी कुछ रीजंस हो सकती है जिसकी वजह से आपके ऊपर कोई गाइडेंस करने वाला इंसान ना हो, तो आपके लिए मैं हूं, आपको टेंशन लेने की बात है नहीं। तो मेरे टाइम भी ऐसा प्रॉब्लम हुआ था और बाकी सारे बच्चों के टाइम भी ऐसा प्रॉब्लम होता है कि एट द रिजल्ट, जैसे ही उनका रिजल्ट आता है तो वो बहुत ज़्यादा रश करने लगते हैं हर चीज़ों के लिए, और रश करने के चक्कर में वो बहुत सारी ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जो कि उन्हें फ्यूचर में भी भुगतनी पड़ती है। तो अभी मैं आपको बताऊंगा वो सारी गलतियों को कैसे सुधारे, किस किन चीज़ों का ध्यान रखना है, रिजल्ट आने से पहले किन किन चीज़ों की तैयारी करके रखनी है कि बाद में जाके फिर उस चीज़ के लिए रिग्रेट ना हो। लेकिन वीडियो स्टार्ट होने से पहले एक चीज़ कहना है कि भाई तुम लोगों में से 75% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया यार, अभी जाओ और फटाफट सब्सक्राइब करो गाइज। यूट्यूबर जो होते हैं वो आपके लिए मेहनत करते हैं गाइज, कम से कम आपको अपना सपोर्ट दिखाना होता है कि सब्सक्राइब बटन के लिए कुछ मेहनत भी नहीं लगती भाई, एक सेकंड में हो जाता है और ना ही आपको उसके लिए कुछ पैसे लगते हैं। तो please make sure to subscribe and support your YouTubers यार, एजुकेशन यूट्यूबर्स को और आगे बढ़ाओ और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा हम सभी लोगों के लिए और आप सभी लोगों के लिए भी। तो मिलते हैं इंट्रो के बाद और डिस्कस करते हैं कि किन चीज़ों पे आज हम लोग बात करने वाले हैं।
My life, all my life, all my life, my life, all my life, all my life. All my life I've been working for the money. All my life I've been chasing after honey.
तो गाइस मेरा नाम है ऋतुराज और मैं अभी अपनी ग्रेजुएशन कर रहा हूं और इस वीडियो में लोग बात करेंगे कि किन चीज़ों से हमें बच के रहना है या फिर किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। अब देखो रिजल्ट जो है, रिजल्ट के बारे में अगर बताऊं, एक छोटी सी स्नीक पिक दूं तो एक चीज़ तो कंफर्म है भाई कि रिजल्ट सबके अच्छे आने वाले हैं, किसी का रिजल्ट खराब नहीं होगा, ठीक है। तो टेंशन फ्री रहना है, तुम्हारे जो एक्सपेक्टेशन है तुम्हारे रिजल्ट को लेके तुम्हें उससे ज़्यादा ही मिलने वाले हैं, तो भाई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चिल आउट रहो, रिलैक्स्ड रहो, सब कुछ बढ़िया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं आगे कि आगे और किन चीज़ों की हमें ध्यान रखनी है। देखो रिजल्ट आता है ना तो हम लोग बहुत ज़्यादा रश कर जाते हैं, खासकर कि जो टेंथ वाले बच्चे होते हैं, ट्वेल्थ वाले तो फिर भी उन्हें पता रहता है कि उन्हें आगे करना क्या, उन्हें ग्रेजुएशन करना क्या है, ठीक है, जो कि मुझे भी नहीं पता था, ऑफकोर्स मैं बताऊंगा अपनी स्टोरी। बाकी ट्वेल्थ वालों को पता रहता है कि उन्हें आगे करना क्या है, लेकिन टेंथ वाले जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में रहते हैं कि अगर मैं ये चूज़ कर लिया तो फिर मैं ये नहीं कर पाऊंगा, ये चूज़ कर लिया तो वो नहीं कर पाऊंगा, वो करना है, अरे मेरा सपना तो ये भी है, मेरा सपना तो ये भी है। तो उसमें काफ़ी बच्चे जो है वो कंफ्यूज कर जाते हैं जब वो टेंथ की जस्ट बोर्ड देते हैं। ट्वेल्थ में भी बहुत बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज, जैसे कि मैं भी अपने टाइम पे कंफ्यूज हो गया था। I was confuse between BBA and BCom और मैंने फिर बीकॉम परस्यू कर लिया। बाकी इलेवन ट्वेल्थ में तुम्हारे भाई ने पीसीएम ली थी, हाँ कोई नहीं, होता है, ठीक है, समझाऊंगा सारी चीज़ें।
तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं सबसे पहले कि अभी किन किन चीज़ों से गुजरे थे और किन किन चीज़ों को आगे देखना है। भाई अभी बहुत सारे ऐसी चीज़ें होंगे तुम्हारे लाइफ में जिसको, जिसके लिए लेके तुमने कुछ मिस्टेक्स करी होंगी, तुम्हें उन मिस्टेक्स का रिग्रेट्स होगा, लाइफ में फेलियर भी आया होगा और बहुत कुछ ऐसी चीज़ें आई थी, आई होंगी। पर क्या आगे चल के मुझे एक सेकंड ऑप्शन मिल रहा है? जी हाँ, आपको फिर से एक दोबारा ऑप्शन मिल रहा है कि आप उन सभी चीज़ों को एक तरह से यहाँ से ऐसे सीधा कवर अप कर लो। अगर आप चाहते हो कि आप हर चीज़ों को दोबारा से कवर अप कर लो तो उसके लिए आपको करनी होगी अब मेहनत। मेहनत जो है वो बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रिक्वायर होती है भाई। मेहनत की रिक्वायरमेंट सबसे ज़्यादा होती है अगर आप अपना एक अच्छा फ्यूचर देखते हो। Doesn't matter you want to be anything, अगर तुम्हें कुछ भी बनना है, अगर फिर भी किसी भी लाइन में किसी भी फील्ड में अगर एक अच्छा फ्यूचर अपना देखते हो या फिर देखना पसंद करते हो तो भाई उसके लिए करनी होती है मेहनत, और वो मेहनत होती है लगन के साथ। ठीक है, पास्ट में क्या हुआ, क्या मिस्टेक्स हुए, रिग्रेट्स हुए, फेलियर हुए, पास हुए, फेल हुए, doesn't matter. Life is all about changes and we have to grab all those changes. अब चीजों पे बात करते हैं कि किन चीजों का ध्यान रखना है, खास करके जो टेंथ वाले बच्चे हो उनके लिए बात है कि भाई अभी से ही सोच लो और अभी से ही अपने स्ट्रीम को लेके और अपने हर चीजों को लेके पहले से ही प्रिपेयर्ड हो जाओ। मैं चार बार, दस बार, पंद्रह बार मैंने ये चीज रिपीट की है कि स्ट्रीम सिलेक्शन सोच लो गाइज, कहीं रश रश में ये ना सोच लो कि भाई मैंने तो साइंस ही लेनी है और फिर आगे चल के तुम उसके लिए रिग्रेट करो जैसे मैंने करा था या फिर बहुत बच्चों ने करा था। ठीक है, ये नहीं कहता साइंस खराब है, science is the best among all those three streams, पर तुम्हारा, तुम्हारे लिए क्या बेस्ड है, तुम्हारा किसमें फ्यूचर है, वो तुम्हें पता होना चाहिए। तो सबसे पहले ये डिसाइड करना तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है अगर तुम क्लास टेंथ में हो। साथ ही में जब रिजल्ट हो जाता है तो हम बहुत ज़्यादा रश कर जाते हैं और गलती से हम लोग कोई गलत स्कूल चुन लेते हैं या फिर ट्वेल्थ के बाद हम लोग कोई एक गलत कॉलेज चुन लेते हैं, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं बचा होता और हमें रश करना होता है बहुत ज़्यादा। हम लोग तेज में हो जाते हैं कि भाई अभी करना है ज्वाइन, भाई मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है, मैं फटाक से इस स्कूल को ले लेता हूँ, हो सकता है डेट खत्म हो जाए। तो इसके लिए इन सभी के लिए अभी से ही अपनी एक छोटी सी नोटबुक या डायरी या कुछ भी बना लो और उसमें कम से कम ये चीज़ नोट कर लो कि भाई मुझे ये ये चीज़ करनी है, मैंने ये ये चीज़ सोच रखा है, मुझे ये स्कूल लेना है या फिर ये कॉलेज लेना है, ये स्ट्रीम लेना है या फिर इस चीज़ में ग्रेजुएशन करनी है और ये बाकी सारी चीज़ें, उसके लिए पहले से प्रिपेयर्ड रहना होता है, है ना। अब आते हैं अगली चीज़ पे। अगली चीज़ है कि अगर आप टेंथ के बच्चे हो, टेंथ के बोर्ड्स दिए हो और आपको आगे का सोचना है, तो उसके लिए सबसे मेन और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि भाई अगर आगे, आगे जाके मुझे जो भी चीज़ लेना है या फिर जो भी मैंने अपने लिए स्ट्रीम सिलेक्शन कर रखी है, क्या मैंने उससे हर चीज़ों को, उसके हर चीज़ों को पहले से इंतजाम करके रखा है। सिंपली मैं बताता हूं कि अगला आपका जो भी स्टेप हो, अगर आप आईआईटी, जेई या फिर अगर आप नीट या फिर अगर आप किसी भी चीज़ की, किसी भी चीज़ की लिटरली अगर आप तैयारी कर रहे हो, एनडीए वगैरह किसी की भी, तो अगर आप जिस भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, आप उसके सारे मटेरियल्स जो है वो आप अभी से अपने पास तैयार रखो।
क्योंकि कल को अगर आपका रिजल्ट खत्म होगा, उसके पांच से छह दिन बाद आपको कहीं ना कहीं आपके क्लास में रखा, आपको क्लास में एडमिशन करवा दिया जाएगा। अभी के डेट में मानता हूं कि अभी जो सिचुएशन चल रहा है, अभी क्लासेस नहीं चल रहे हैं, पर ऑनलाइन क्लासेस बहुत सारे ऑन है, बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे क्लासेस ऑन है। तो उसी लिए मटेरियल्स की अपनी जो भी मटेरियल्स या फिर बुक्स या फिर जो भी सोच रखा है अभी से ले लो, क्योंकि फिर बाद में बहुत ज़्यादा रश हो जाता है और साथ ही में स्टॉक अवेलेबिलिटी भी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है उस समय। मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई थी जब मैंने टेन से इलेवन मूव किया था, लिटरली मार्केट में सारी बुक्स खत्म हो गई थी जो मुझे चाहिए थी। तो इसीलिए मैं तुम्हें इस चीज़ से बचाना चाहता हूँ। अगली और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि मेक प्लेलिस्ट। देखो guys, YouTube is the best platform to study in these days. चाहे आप घर में रहो, चाहे लॉकडाउन रहे ना रहे, कंडीशंस ठीक हो जाए ना हो जाए, लेकिन एक चीज है जो आप, जिससे आप हमेशा पढ़ते आए हो और हमेशा पढ़ोगे, और वो है यूट्यूब, जो कि आप अभी देख रहे हो। गाइज, यूट्यूब पे अपना प्लेलिस्ट बना लो, जिस भी चीज़ के लिए कंपीट करने वाले हो, जिस भी चीज़ की तैयारी करने वाले हो, या फिर इलेवन ट्वेल्व नॉर्मली ही पढ़ने वाले हो, तो कम से कम उसका एक प्लेलिस्ट बना लो। Try to research more on content creators. हमेशा नहीं, ये नहीं होता है कि भाई बड़े नंबर्स वाले जो क्रिएटर्स होते हैं वही अच्छे हो। हो सकता है कि कोई एक बहुत ही छोटे नंबर्स वाला क्रिएटर हो जो कि कहीं छुप के बैठा हो और वही तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा रिलायबल हो। तो मेक श्योर कि पहले एक अच्छा रिसर्च करो, किससे तुम कंफर्टेबल हो उसको पकड़ो और उससे पढ़ो। और अगर तुम ऐसे हो जो वर्सेटाइल माइंड से पढ़ने के लिए रेडी है, तो ढेर सारे क्रिएटर, जितने भी क्रिएटर तुमको पसंद आते हैं, सभी क्रिएटर से थोड़ा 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 लेके अपना एक बड़ी सी पोटली बनाओ और उसका यूज करो अपने पढ़ाई में, है ना। तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज होती है पढ़ाई करने के लिए। मैंने तो अपनी प्लेलिस्ट बनाई थी, आज तक बनी हुई है। इनफैक्ट मैंने बीकॉम ले लिया, फिर भी मेरी अभी तक वो जो मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री की प्लेलिस्ट थी क्लास ट्वेल्थ की और क्लास इलेवंथ की, वो अभी तक मेरे प्लेलिस्ट में बनी हुई है मेरे पर्सनल अकाउंट में। और वो जब भी मैं देखता हूँ, मैंने आज तक हटाया भी नहीं, पता नहीं क्यों, लेकिन मन नहीं करता हटाने का, क्योंकि अच्छा लगता है कभी कभी देख के। अब आगे आते हैं इस बात पे गाइज कि और क्या क्या चीजें और क्या क्या स्टेप्स हमें पहले से करके रखने होंगे, ठीक है। अब देखो रिजल्ट तो सबका अच्छा आएगा, ये तो कंफर्म है। अगर अगर नहीं भी आता है, इन एनी चांस अगर वो होता है ना सौ ट्रायल्स में से एक ट्रायल्स ऐसा हो जाए, क्योंकि हम लोग हमेशा पॉजिटिव चीज सोच के अगर आगे निकलेंगे, हो सकता है कि हमें नेगेटिविटी के लिए रेडी रहना चाहिए, है ना। तो उसी लिए अगर आप उसके लिए रेडी हो, अगर आप मैच्योर हो, अगर आप मैच्योर नहीं हो गाइस, तो आप अभी पक्का, आप अभी थोड़े से वो हो गए होगे कि कैसे ऐसे बोल दिया कि भाई रिजल्ट खराब हो सकता है। तो बी अ मैच्योर। एक परसेंट की जो हम लोग देख सकते हैं कि हाँ इसमें हम लोगों को फेलियर मिल सकता है, तो एक सेकंड के लिए उसका सोच के चलो, ठीक है। साथ ही में और सारे चीजों के लिए तैयार हो जाओ जो कि तुम्हारे साथ होने वाली है। अभी तक लाइफ की जो एक वो चली आ रही थी ना, एक सिंपल लाइफ ऐसे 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 ऐसे, अब लाइफ में थोड़ी सी अड़चने बढ़ेंगी, थोड़े से रिस्क बढ़ेंगे, और उन रिस्क को अब लेने का समय आ चुका है ताकि उन रिस्क को लेके तुम और ज्यादा अपने आप को ग्रो करो, पावर को ग्रो करो और अपने अंदर की सारी कामयाब का, काबिलियत, sorry I am bad in Hindi, पर काबिलियत को ग्रो कर सकते हो। अभी तुम्हारे पास टाइम है।
देखो मिस्टेक्स आई, रिग्रेट्स आए, फेलियर आए, बहुत कुछ है लाइफ में। अब सबको कवर अप करो और सीधा उन्हें कचरे के डब्बे में डाल दो। तो इसे तुम्हें कवर अप करने का अब समय आ चुका है, क्योंकि सारी मिस्टेक्स और सारे रिग्रेट्स और सारे फेलियर जो तुम्हारे साथ हो चुके हैं उनको अब कवर अप करने का समय आ चुका है। ठीक है, जो भी गलतियों से गुजरे हो बस ये याद रखना कि अब दोबारा उन गलतियों को नहीं दोहराना है। जो भी गलतियां हुई वो हो गई, पास्ट में थी, just ignore them, just move on, because life is all about moving on. ठीक है, तो मेनली मेरा यही एक मैसेज था इस वीडियो के थ्रू कि किन किन चीज़ों के लिए आपको रेडी रहना चाहिए आफ्टर बोर्ड्स रिजल्ट आने के बाद, क्योंकि ये सारी चीज़ों के लिए मैं अपने टाइम पे तैयार नहीं था और मैं बहुत ज़्यादा रश कर गया, जिस वजह से मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई। लाइक मैंने साइंस ले लिया सबसे पहली प्रॉब्लम, और दूसरी प्रॉब्लम ये हुई कि मेरे कॉलेज जो मैंने चुना वो कॉलेज अभी अपने सिटी का, मेरे सिटी का सबसे टॉप कॉलेज है उस कोर्स के लिए, पर फिर भी अगर मैं पहले से और जगह जगह अप्लाई कर देता और डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर देता तो शायद उससे भी बहुत ज़्यादा बेटर आज मेरे पास कुछ होता। तो मैंने वो सब ध्यान नहीं रखा था, मैंने जल्दी जल्दी में एडमिशन वगैरह के लिए ले लिया। तो इसीलिए मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप इन सभी चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें। ठीक है, अब भाई अब तुम रेडी हो, अब तुम तैयार हो आग लगाने के लिए, तो जाओ आग लगा दो अब पूरा फुल ऑन। ठीक है, और पूरे जोश से और एक फ्रेश माइंड से एक नई शुरुआत करो और पढ़ना अब शुरू कर दो। अब समय आ चुका है, पढ़ना शुरू कर दो। ये नहीं हो कि भाई ये सोच के अगर बैठे हो कि रिजल्ट के बाद पढ़ेंगे तब भाई कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो। मैं तो ज़्यादा कहूँगा कि ये ज़्यादा बेटर रहता है, क्योंकि उस समय अगर रिजल्ट आ भी जाएगा तो तुम्हें रिग्रेट बहुत कम होगा। अगर तुम्हारे खराब मार्क्स आते हैं तो लिटरली बहुत कम रिग्रेट, तुम्हें पता भी नहीं चला, तुम इग्नोर कर दोगे, छोड़ो मैं तो आगे की तैयारी करने में लग गया हूँ, है ना, क्योंकि उसको तुम बदल नहीं सकते। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, है ना, प्लीज़ सब्सक्राइब करना, भाई की इज्जत रखनी है। और टिल then अपना ख्याल रखना, bye bye, take care and peace.